Hey guys welcome to my channel DAAWAT. तो चलिए आज बनाते हैं एक नया सा यूनिक सा cake. तो इससे पहले क्या आपने कभी कढ़ाई में डायरेक्ट cake बनाया है? नहीं ना? तो चलिए आज बनाते हैं डायरेक्ट कढ़ाई में cake. और देख रहे हो गाइस कितना ज़्यादा ये सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनता है। एकदम जैसे बर्थडे पर भी अगर आपको cake बनाना है तो भी आप बना सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। तो आज का जो cake है ना गाइस एकदम eggless है, जिसमें आज हम लोग बिल्कुल भी अंडा वगैरह यूज़ नहीं करेंगे। तो बाउल हमने लिया है, उसमें मैं डाल देती हूँ आधा कप फ्रेश दही। बिल्कुल भी खट्टा नहीं है, फ्रेश है। आधा कप चीनी मिला दी है, पिसी हुई चीनी है, और उसी में डाल दिया है मैंने एक चौथाई कप तेल। रिफाइंड ऑयल, सनफ्लावर ऑयल ले सकते हैं। उसमें एक छोटा सा चम्मच भर के हमने डाल दिया है वेनिला एसेंस। आपको जिस भी फ्लेवर का cake बनाना है ना, उस टाइप का एसेंस आप लोग इसमें ऐड कर सकते हैं। अच्छी तरह से पाँच मिनट तक हमें इसे फेंटना है। इस तरह से जितना ये मिक्सचर स्मूथ और एकदम सिल्की होगा ना, उतना ही आपका cake ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनेगा। इस बात का ध्यान रखिए। ये मिक्सचर इस तरह से तैयार होने के बाद हम लोग इसके ऊपर एक छलनी रख देंगे। इसमें डाल देंगे एक कप मैदा, यानी कि 120 से 130 ग्राम के करीब मैदा है। उसी कप से एक चौथाई कप हमने इसमें मिलाई है कोकोआ पाउडर और एक चौथाई कप साथ में डाल देंगे मिल्क पाउडर। और मिल्क पाउडर के बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून बेकिंग पाउडर और हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा या खाने का सोडा। और बस चुटकी भर हम लोग इसमें नमक मिला देंगे ताकि इससे हमारा cake ज़्यादा टेस्टी बनता है। और इसके बाद हमें इसे अच्छे से छान लेना है। छानना ज़रूरी है गाइस, छानने से आपका cake ना ज़्यादा सॉफ्ट बनता है और ज़्यादा अच्छे तरीके से वो फूलता भी है। तो चलिए इसके बाद हम लोग इसे हल्के हाथ से बस मिक्स कर देंगे। इस तरह से बहुत ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से इसे फेंटना नहीं है, नहीं तो आपका cake अच्छे से नहीं फूलेगा, नीचे ही बैठ जाएगा। हल्के हाथ से बस इसे मिलाना है। हमारा जो बैटर है cake का थोड़ा सा मुझे गाढ़ा लग रहा है, तो यहाँ पर हमने आधा कप यानी कि हंड्रेड एम एल के करीब दूध लिया है और बस थोड़ा थोड़ा करके इस तरह से इसमें दूध मिलाते जाएंगे। एकदम से ही बहुत ज़्यादा दूध ऐड नहीं करना है, हमें बस जितनी क्वांटिटी रिक्वायर्ड है उतनी ही इसमें ऐड करनी है। तो इस तरह से हम लोग थोड़ा थोड़ा दूध इसमें मिलाते जाएंगे। दूध आपका यहाँ पर एकदम फ्रिज का ठंडा भी नहीं होना चाहिए और ना ही गर्म। यहाँ पर देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी, और हमारा थोड़ा सा दूध यहाँ पर बच भी गया है, एक से दो चम्मच। इसके बाद हमें जिस भी कढ़ाई में यहाँ पर cake को बेक करना है वो हम लोग ले लेंगे। यहाँ पर मैंने नॉनस्टिक की एक कढ़ाई या पैन लिया है, उसे तेल से ग्रीस कर लिया है। और हाँ गाइस ध्यान रखिए, यहाँ पर आपकी जो भी कढ़ाई है वो मोटे तले वाली होनी चाहिए, नहीं तो आपका cake जल जाएगा। ग्रीस किए हुए कढ़ाई में हमने बटर पेपर भी डाल दिया है नीचे से, और उसके ऊपर डाल देंगे ये सारा cake का बैटर। cake के बैटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, इससे पतला ये नहीं होना चाहिए। तीन से चार बार इस तरह से टैप कर लेंगे ताकि एक्स्ट्रा की हवा इसमें से निकल जाए और cake अच्छी तरीके से इवनली फूले। इसके बाद हम लोग इसे बेक कर लेंगे। तो हम आज डायरेक्ट गैस पर कढ़ाई रखेंगे, बिल्कुल भी प्री हीटिंग का वगैरह झंझट इसमें नहीं है। तो गैस पहले लगा देंगे, एकदम लो फ्लेम करेंगे। इसके बाद ही हमें ये जो पैन या कढ़ाई है उसके ऊपर रख देनी है।
और हमें इसे 10 मिनट तक ही बेक करना है। 10 मिनट के बाद हम लोग इसे एक बार चेक करेंगे। तो 10 मिनट होने के बाद हमने इसे चेक किया है। 10 या 12 मिनट आपको मैक्सिमम लग जाएंगे, इससे ज़्यादा टाइम आपको इसे बेक नहीं करना है, नहीं तो ये नीचे से जल भी सकता है। तो देखिए पूरे 12 मिनट में हमारा ये cake बढ़िया से एकदम फूल कर तैयार हुआ है। टूथपिक भी हमने इसमें डालकर चेक कर लिया है, तो हमारा cake परफेक्ट तरीके से अंदर तक बेक हुआ है। तो ये 10 मिनट में बनने वाला cake ज़रूर ट्राई कीजिएगा गाइस, किसी के भी बर्थडे पर आप लोग इसे ट्राई कर सकते हैं। और इसी के ही ऊपर आप लोग क्रीम या chocolate गनाश डालकर इसे बर्थडे cake भी बना सकते हैं। तो ये बहुत ही आसान सा 10 मिनट में बनने वाला और उतना ही खाने में भी टेस्टी सा cake ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट सेक्शन में भी बताइए कि आपको recipe कैसी लगी। अच्छी लगी है तो एक लाइक, हमारे DAAWAT चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।